Hello guys, welcome to EDUANKURAN. मैं हूं आपका दोस्त अश्विनी कुमार और मैं आज के इस वीडियो में नागपुरी व्याकरण का जो टॉपिक है अनेक शब्दों से एक शब्द, तो अनेक शब्दों से एक शब्द जो है इससे अक्सर प्रश्न पूछे जाते हैं। जितने भी अपकमिंग कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस होने वाले हैं, जैसे jssc हैं, jpsc हैं, झारखंड उत्पाद सिपाही है, या फिर नागपुरी से संबंधित जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस होने वाले हैं उसमें अनेक शब्दों से एक शब्द के कुछ न कुछ प्रश्न देखे गए हैं। ये जो है अनेक शब्दों के एक शब्द, ये पार्ट 2 है। इसका पार्ट 1 ऑलरेडी EDUANKURAN चैनल में अपलोड किया जा चुका है, तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब टू EDUANKURAN। आइए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। पहला है, जे दूसर पहे ढेस लगाए तो उसको क्या कहते हैं? तो उसको ढेसाहा कहते हैं। ढेस, पहे, तो सबसे पहले यहां पर देखिए पहे, पहे का मतलब होता है नागपुरिया में के ऊपर, मतलब कि किसी के ऊपर ढेस लगाए। ढेस लगाए मतलब कि इल्जाम लगाए, या फिर होता है ना कि किसी के ऊपर लांछन लगा देना, उसी को कहते हैं ढेस लगा देना। ठीक है, तो जे दूसर पहे ढेस लगाए उसको हम लोग ढेसाहा कहते हैं। ठीक है, आगे है दूसर कर खेत दाड़ने काम करे वाला आदमी, देखिए तो उसको हम लोग क्या कहते हैं? तो उसको हम लोग बनिहार कहते हैं। जैसे आपके पास खेत है, मेरे पास खेत है, हम लोग अपने खुद के खेत में काम करते हैं तब तो हम लोग किसान हैं। लेकिन वैसे लोग जिनके पास अपना खेत नहीं होता है और वो लोग काम की तलाश में दूसरों के खेतों में काम करते हैं तो उसको हम लोग हिंदी में कहते हैं मजदूर। ठीक है, लेकिन वही नागपुरिया में क्या कहते हैं? नागपुरिया में कहते हैं हम लोग बनिहार। ठीक है, आप इसको समझे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। जेकर आगा धायर दायर होए तो उसको क्या कहते हैं? तो उसको हम लोग चोंक कहते हैं। मान लीजिए कोई चीज है, कोई नुकीला चीज है जिसका आगे का जो हिस्सा होता है वो धारदार है, तो इस बात को हम लोग कहते हैं चोंक है। धारदार के जगह पे क्या बोलेंगे? चोंक है। ठीक है, आगे है जे जनाना चर चर बोलेला तो उसको क्या बोलते हैं? चरचरी। वैसी जनाना मतलब कि वैसी स्त्री जो कि चर बहुत ज्यादा बोलती है, चाय चाय बोलते रहती है, बोलते हैं ना अरे कहाँ चेर चेर बोलत रहेला, इस तरह से बोलते हैं ना लोग, तो उसी को हम लोग कहते हैं चेरचेरी। ठीक है, आगे है जे घर ने घुसल रहेला तो उसको क्या कहते हैं? उसको हम लोग कहते हैं घर घुसना। अगर लड़का है तो घर घुसना और लड़की है तो घर घुसनी। इसका मतलब है कि वैसा लड़का या लड़की जो घर के अंदर ही घुसा हुआ रहता है, बाहर नहीं निकलता है, ठीक है, तो उसको हम लोग कहते हैं घर घुसना या फिर घर घुसनी। अच्छा, वैसा लड़का या वैसी लड़की जो शर्माता है तो उसको हम लोग कहते हैं लाजो। ठीक है, लाजो कहते हैं। लड़का लड़की दोनों को लाजोए कहते हैं। ठीक है, लड़की भी है तो भी उसको लाजो कहेंगे और लड़का है तो भी कहेंगे लाजो। ठीक है, तो वैसा लड़का या वैसी लड़की शर्माती है, ठीक है, उसको कहते हैं लाजो। और जो घर में अंदर घुसल रहता है उसको क्या कहते हैं? घर घुसना या फिर घर घुसनी। आगे चलिए, आगे बढ़ते हैं।
पानी ने मेसा होवल माटी, तो उसको क्या कहते हैं? तो उसको हम लोग कहते हैं कादो। देखिए इसमें ये जो है पानी ने मेसा होवल मिट्टी, कुछ कुछ बुक्स में या कहीं कहीं पर मैंने देखा है कि नली का पानी लिखा हुआ है। देखिए ये कोई ज़रूरी नहीं है कि नलिए का पानी होगा, ठीक है। पानी में जो मेसा होता है ना, उस मिट्टी को हम लोग कादो कहते हैं। देखिए हम लोग जब धान की खेती करते हैं ना, तो खेत को चाड़ते हैं। चाड़ना मतलब होता है खेत को कादो कादो करते हैं, यानी कि उसमें और पानी डालते हैं और उसमें हम लोग पाटा उटा मारते हैं और हल चलाते हैं, और चाड़ना उसको कहते हैं। उसी तरह से हम लोग मिट्टी का जो घर बनाते हैं ना, मिट्टी का जो घर बनता है, तो मिट्टी का घर को बनाने के लिए भी हम लोग क्या करते हैं, माटी को चाड़ते हैं, तो पानी इसमें मिलाते हैं, मिट्टी में पानी मिलाते हैं, ठीक है। तो उसी को कहते हैं कादो बनाते हैं, ठीक है, उसी को कहते हैं हम लोग कादो। तो I hope आप इसको समझे होंगे। बारिश हो गई, जमीन मिट्टी का है, मान लीजिए रास्ता मिट्टी का है, तो रास्ता जो है वो कादो कादो हो जाता है, ठीक है। तो लोग कहते हैं कि जो डहर जे हो से कादो कादो भेजा हो, से से डहर से नत जइहे, ऐसे लोग बोलते हैं, ठीक है। चलिए आगे, जे धान रोपेला, तो जो धान रोपता है उसको हम लोग धन रोपनी कहते हैं। देखिए धान रोपने का काम ज़्यादातर जो होता है वो स्त्रियां करती हैं, ठीक है, इसीलिए उसको धन रोपनी कहा जाता है, ठीक है। और धान रोपने की प्रक्रिया को भी धन रोपनी है बोलते हैं हम लोग, ठीक है। दोनों को, जैसे कि जो धान रोपता है उसको हम लोग धन रोपनी कहते हैं। आगे है खूब गोठियाएक वाला आदमी, तो जो आदमी बहुत बोलता है ना, गोठियाएक मतलब कि बहुत बातचीत करता है, बैठता है, गॉसिप्स करना। गोठियाना का मतलब बहुत बोलना भी नहीं होता है, गॉसिप्स करने वाला आदमी, तो उसको हम लोग कहते हैं बकबकिया। जैसे कि चार लोग बैठे तो कोई एक ऐसा जरूर होता है कि अपने से कुछ ना कुछ टॉपिक में बोलना शुरू कर देता है, तो उसी को कहते हैं बकबकिया, ठीक है। आगे है दूसर के पैसा कौड़ी उधार देवे वाला आदमी, तो उसको हम लोग कहते हैं महाजन, ठीक है। इसके बारे में तो आप लोग जानते होंगे कि हाँ महाजन कहा जाता है। आगे है परब त्योहार ने नोह काटे वाला, तो उसको क्या कहते हैं, नौआ। जो नोह काटता है ना या बाल बनाता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, नौआ। चलिए आगे, जे घर कर छाइन छारेला, तो उसको क्या कहते हैं, छाइन छरवा। तो छाइन क्या होता है, जो हम लोग खपड़ा का जो घर होता है ना, तो खपड़ा का घर जब बनता है तो उसमें क्या करते हैं ना कि उसमें खपड़ा जो होता है उसको हम लोग मतलब कि बारिश से पहले यानी कि गर्मी के दिन में क्या करते हैं ना, हम लोग छाइन छरवाते हैं, कि खपड़ा चेंज करवाते हैं और कहाँ कहाँ पर छेदा है, कहाँ कहाँ से पानी चूता है, उस सब का ख्याल रखते हैं, तो उसी को कहा जाता है छाइन छारना, ठीक है। तो छाइन छारे वाला जो आदमी होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, छाइन छरवा।
ठीक है। छाइन क्या होता है वो आप समझ गए कि मिट्टी के घर के ऊपर खपड़ा का जो घर होता है उसको हम लोग छाइन कहते हैं। छत, छत को छाइन कहते हैं। और जो छाइन को छारता है मतलब उसको बनाता है उसको छाइन छरवा कहते हैं, ठीक है। और ये हम लोग गर्मी के समय ये काम करवाते हैं ताकि बारिश के समय हम लोग का छत जो है, छाइन जो है वो चुए नहीं, पानी मारता है तो चूता है ना, वो ना हो, इसीलिए। आगे है घर ने पूजा पाठ करवाए वाला, तो उसको हम लोग कहते हैं बामन, ठीक है। आगे है बांस कर बनाल अनाज राखे वाला वस्तु, उसको हम लोग दौरा या खांचा कहते हैं। बांस का जो बना हुआ रहता है ना, बांस का बना हुआ रहता है तो उसको हम लोग कहते हैं दौरा या फिर खांचा। तो खांचे में हम लोग गोभी बोते हैं, ठीक है, खांचे में आलू बोते हैं, इस तरह से बना हुआ रहता है, बांस का बना हुआ रहता है, ठीक है। पतला पतला बांस को काट देता है लोग और फिर उस बांस को काटने के बाद उसको गोल गोल इस तरह से देखिए हम फिगर भी ड्रॉ कर दे रहे हैं आपके सामने, तो इसी को कहते हैं दौरा या तो खांचा, ठीक है। अच्छा, इसी का एक रूप होता है जिसको हम लोग ओड़िया भी कहते हैं। तो उस वो क्या होता है ना, धान ऊन अनाज उनाज को मापने का चीज होता है, उसको ओड़िया कहते हैं, ठीक है। तो दौरा, खांचा, ओड़िया सब एक ही प्रकार है, बस अंतर यह है कि ओड़िया जो होता है वो फिक्स बनता है, दौरा बड़ा हो सकता है, छोटा हो सकता है, खांचा बड़ा हो सकता है, छोटा हो सकता है, लेकिन जो ओड़िया होता है वो एक ही साइज का मिलेगा आपको, ठीक है। तो यही है इसका बांस का बनल अनाज रखे वाला वस्तु, उसको दौरा कहेंगे। आगे पोरा कर बनाल अनाज रखे वाला वस्तु, तो उसको डिमना कहते हैं हम लोग, ठीक है। पोरा का बना हुआ रहता है अनाज रखने के लिए, वो भी होता है, तो उसको कहते हैं डिमना या फिर मोरहा, मोरहा भी कहते हैं या फिर डिमना भी कहते हैं। चलिए आगे है बांस कर बनाल मछली धरक वाला वस्तु, तो उसको क्या कहते हैं, तो उसको कुमनी कहते हैं हम लोग। आप लोग डांग बंसी से कंफ्यूज मत कीजिएगा, ठीक है। बांसे का बनल रहता है कुमनी, ठीक है। देखिए दोस्तों ये सब चीज़ जो है ना आपको बुक्स में भी नहीं मिलेगा, ठीक है। तो जो जानकारी मैं आप लोगों को दे रहा हूँ ना ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बिल्कुल आप लोग का लेवल बहुत हाई हो जाएगा नागपुरिया में, ठीक है। और क्वेश्चंस का प्रारूप क्या होता है ये सब तो मैं आपको करा ही रहा हूँ, ठीक है। तो EDUANKURAN चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, पूरे टॉपिक्स को कवर किया जा रहा है, बहुत ही अच्छे तरीके से आपके अंडरस्टैंडिंग को डेवलप कराने के लिए वीडियो बनाया जा रहा है। ये सिर्फ कंपटीशन निकालने के लिए नहीं, कंपटीशन तो निकलेगा ही मेरे वीडियो से, लेकिन आपका अंडरस्टैंडिंग इतना डेवलप हो जाएगा कि आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, किसी और बुक्स को छूने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। तो देखिए कुमनी कुछ इस तरह से रहता है, ठीक है, ऐसे करके देखिए इस तरह से रहता है कुमनी, ठीक है। तो बारिश उरिश के दिन में होता क्या है ना कि ढालू खेत, हम लोग में तो सीढ़ी नुमा खेत पाया जाता है, तो सीढ़ी नुमा खेत में कुमनी को लगा देते हैं, पानी ऐसे करके जाता है, तो इसमें जो भी मछली उछली होता है ना, मछली वो अंदर यहाँ घुसता है और फंस जाता है, पानी इधर से बाहर निकल जाता है और मछली उछली जो है सब यहाँ फंस के रह जाता है। तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग कुमनी कहते हैं, ठीक है। बांस का बना हुआ रहता है, ठीक है। I hope इसका कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा। आइए आगे बढ़ते हैं। बारी कर ओगरे खातिर बनाल ऊंच घर, तो उसको क्या कहते हैं, उसको हम लोग माचा कहते हैं। बारी ओगरने के लिए जो बनता है ना, वो बांसे का या टाट का हम लोग बनाते हैं, तो उसी को कहते हैं हम लोग माचा, ठीक है। इसमें ऊपर बैठ लेते हैं और कोई मतलब बड़ा दूर दूर तक खेत दिखे, इसके लिए कि खेत में कहीं कोई सियार उआर नहीं घुस जाए या बछरू उछरू ना घुस जाए, बछरू पटरू ये सब ना घुस जाए, उसी के लिए हम लोग क्या करते हैं, माचा बनाते हैं। तो बारी के ओगरे खातिर बनाल ऊंच घर जो होता है, ओगरे खातिर मतलब कि बारी को देखने के लिए, ओगरे उगरना का मतलब है कि हम लोग बैठ के उगरते हैं कोई चीज़ को, जैसे कि खेती किए हैं तो खेत में कोई चीज़ घुस ना जाए, ठीक है, तो उसको उसी को बचाना, उसको हम लोग ओगरना कहते हैं, उसी का देख रेख करना को ओगरना कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। जे माटी कोड़ेला और मुरुख काम करेला ओकरा हम लोग कमिया कहते हैं, ठीक है। जो माटी कोड़ने का काम करता है उसको कमिया कहते हैं, और मुरुख काम भी कर मतलब बहुत काम करता है उसको भी हम लोग कमिया कहते हैं। ये दोनों चीज़ में कमिया का यूज होता है। चलिए आगे, जे गाय दूध देवेला उसको दुधारी कहते हैं, ये तो इजी है, आप लोग समझते होंगे। घर कर बाहरे जोन ठीना पानी चुएला उसको हम लोग ओहरी कहते हैं या फिर ओरी कहते हैं। देखिए घर का जो छत होता है ना, तो घर का छत में जैसे कि ये छत है तो इससे ऐसे करके पानी चू रहा है, ठीक है, तो पानी चूने वाला जो ई वाला इलाका है ना, इसी को हम लोग कहते हैं ओरी। छाइन जो होता है ना, छप्पर, छाइन या छप्पर, वो आगे तक घर का, अगर घर बना हुआ है तो घर के आगे तक कुछ निकला हुआ रहता है छाइन, इतना दूर तक। देखिए यहाँ पर फिगर में ड्रॉ करने की कोशिश करें, जैसे यहाँ तक घर है तो यहाँ ऐसे करके आगे निकला रहता है इसको, तो उसी को हम लोग कहते हैं ओरी, ठीक है। जो घर के आगे जो थोड़ा सा निकला हुआ पार्ट है उसी को हम लोग ओरी कहते हैं। तो घर कर बाहर जोन ठीना पानी चुएला, माने पानी चुएला या फिर पानी गिरेला, ठीक है, तो उसको हम लोग ओहरी कहते हैं या फिर ओरी कहते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जोन ठीना नहाल जाएला तो उसको हम लोग घाट कहते हैं, ये तो इजी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जोन ठीना गोबर जमा करल जाएला उसको हम लोग गोबर गढ़ा कर कहते हैं। आगे है जे एकदम करिया है तो उसको हम लोग कहते हैं भुजंग करिया, ठीक है। आगे है गांव कर पूजा कर ठाव, तो उसको हम लोग कहते हैं मड़ई। गांव में ही एक जो पूजा होता है ना उसको हम लोग मड़ई कहते हैं। देखिए आप लोगों को गांव का प्रारूप थोड़ा समझा दे देते हैं। सबसे छोटी इकाई क्या है, घर है। घर के बाद फिर होता है मोहल्ला, मोहल्ला के बाद हो जाता है गांव। तो गांव का जो पूजा, गांव के सारे लोग जहां पर जमते हैं और पूजा करते हैं ना, तो उसी को कहते हैं हम लोग मड़ई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। वो आदमी जेकर जगन कोनो धन संपत्ति नखे तो उसको कहते हैं कंगाल आदमी, कंगाल कहते हैं। आगे है जे आदमी जरूरत ने भी धन खर्चा करे में संकोच करेला तो उसको हम लोग कहते हैं कंझड़।
हिंदी में उसको कंजूस कहते हैं ना, नगपरिया में हम लोग उसको क्या कहते हैं? कंझड़। तो दोस्तों ये है अनेक शब्दों के एक शब्द। I hope मैंने जितना भी समझाया है आप उसको बहुत अच्छे तरीके से समझ चुके होंगे। और अगर कुछ भी डाउट्स हैं तो comment section is open for all. आप लोगों को जो भी डाउट है कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। इस तरह के वीडियो से आपका नागपुरी व्याकरण का सिलेबस तो कवर हो ही रहा है, लेकिन आपका नागपुरी का वोकैबुलरी भी बहुत इम्प्रूव कर रहा है, ठीक है। तो I hope कि आपको वीडियो समझ में आया होगा। इस तरह के वीडियोस काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। तो वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपने सजेशंस कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और इसी तरह के वीडियोस पाने के लिए EDUANKURAN चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।